जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। अधिक मास अर्थात पुरुषोत्तम मास का पावन समय चल रहा है और इस पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने का अनंत गुना पुण्य फल प्राप्त होता है। मनुष्य के दुख दूर हो जाते हैं, मनोकामनाएं पूरी होती हैं और इस पुरुषोत्तम मास में पुरुषोत्तम मास महात्म्य की कथाओं को सुनना बहुत ज़्यादा मंगलकारी माना जाता है। तो पुरुषोत्तम मास महात्म्य के अध्याय 17 की कथा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। देवऋषि नारद जी श्री नारायण भगवान जी से कहने लगे हैं कि हे प्रभु, हे कृपा के सागर, ज्ञानोपार्जन के पश्चात दृढ़धन्वा का क्या हुआ? श्री नारायण भगवान जी कहने लगे हैं कि राजा दृढ़धन्वा अपने पूर्व जन्म की कहानी सुनकर अति आश्चर्य से भर उठे। सुदेव ब्राह्मण के रूप में अपने पूर्व जन्म की इतनी कथा सुनने के पश्चात आगे का विवरण जानने की उनकी आकांक्षा और भी बढ़ गई थी। इसलिए उन्होंने महर्षि वाल्मीकि जी से आगे की कथा सुनाने की आज प्रार्थना की है। महर्षि वाल्मीकि जी ने आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहा है कि हे राजन, अपनी पत्नी की ऐसी कर्णप्रिय शीतल वाणी को सुनकर सुदेव शर्मा ने धीरज रख लिया और भगवान के ध्यान में मग्न रहकर अपना जीवन बिताने लगे हैं। कुछ काल ऐसे ही बीत गया। एक दिन की बात है, सुदेव ब्राह्मण भगवान जी के चिंतन में निमग्न समिधा कुश फल फूल एकत्र करते हुए वन की ओर चले गए। उस समय उनका पुत्र शुकदेव भी मित्रों के साथ स्नान और जल क्रीड़ा करने के लिए चला गया। एक सुंदर सरोवर पर वो जल क्रीड़ा करने लगे। ग्रीष्म ऋतु थी, अतः सभी बालक एक दूसरे पर जल उलीचने लगे। शुकदेव को इस खेल में बड़ा आनंद प्राप्त हो रहा था। खेलते हुए सभी बालक सरोवर में आगे बढ़ते गए। खेल ही खेल में बालकों ने शुकदेव को गहरे जल की ओर भगा दिया और वह भी उन बालकों से बचने के लिए आगे गहरे जल की ओर बढ़ गया। देव की इच्छा के अनुसार वह अथाह जल में डुबकी खा गया। गहरे जल में नीचे की ओर उतरता ही चला गया। खेल खेल में ही शुकदेव जल में इतना नीचे उतर गया कि वह अपने को संभाल नहीं सका। अत्यंत व्याकुल होकर वह निकलने का प्रयत्न करने लगा, लेकिन वह जल से बाहर नहीं आ सका और इस तरह से उसकी मृत्यु हुई है। ये देखकर अन्य बालक हाहाकार करते हुए वहां से भागे और इस शोक समाचार को उसकी माता गौतमी को आकर सुनाया है। बालकों की ऐसी वज्रपात जैसी वाणी को सुनकर गौतमी पुत्र शोक से विह्वल होकर धरती पर मूर्छित होकर गिर पड़ी। उसी समय सुदेव ब्राह्मण घर पर आए और पुत्र की मृत्यु का संवाद सुनकर वह भी कटे वृक्ष की तरह पृथ्वी पर पछाड़ खाकर गिर गए। काफी समय तक विलाप करने और पड़ोसियों के एकत्रित होने के पश्चात वो सब उस सरोवर पर गए और शुकदेव के शव को सरोवर से बाहर निकाल लिया। पुत्र के शव को अंग में भरकर सुदेव ने उसके मुख को अनेकों बार चूमा है। करुण रुदन करते हुए सुदेव गदगद वाणी में विलाप करने लगा कि हे पुत्र, मेरे सोच को दूर करने वाली मनोहर शीतल वाणी में मुझसे कुछ तो बोलो, कुछ तो मुंह से बोलो। हे पुत्र, मुझे इससे सुख मिलेगा। हे वत्स, वृद्ध माता पिता को असमय में छोड़कर तुम्हारा इस तरह जाना उचित नहीं है। अब हम क्या करेंगे, किसके सहारे जिएंगे, अब हम जी नहीं पाएंगे। अतः हे पुत्र, तुम शीघ्र उठो और सोना छोड़कर जल्दी ही पढ़ने के लिए बैठो। मैं तुम्हें छोड़कर घर नहीं जाऊंगा। वहां अब रखा ही क्या है। मैंने कोई निंदित कार्य नहीं किया, ब्रह्म हत्या नहीं की, इस पर भी किस कुकर्म का मुझे ये फल मिला है। हे निर्दयी विधाता, तुम्हें इस दीन वृद्ध की आंखें निकालकर क्या लाभ मिला है। हे पुत्र, तुम कुछ तो बोलो, हम तुम्हारे सामने बैठे हुए हैं। इस समय हमारे दुख का वर्णन नहीं हो सकता। तुम्हारी यह माता कैसा विलाप कर रही है, क्या उसे देखकर भी तुम्हारे हृदय में कुछ दया नहीं आती? मुझसे तो राजा दशरथ ही धन्य हैं, जिन्होंने पुत्र श्री रामचंद्र जी के वन गमन करने पर अपने प्राण त्याग दिए। वे पुत्र के विरह से ही इतने दुखी हो गए, लेकिन मैं अपने पुत्र के निधन पर भी जीवित हूँ, इसलिए मुझे धिक्कार है। हे गोविंद, हे विष्णु, हे यदुनाथ, हे रुक्मणीपति, हे मुरारे, हे दीनों पर दया करने वाले दयालु भगवान, हे प्रभु, मेरी पुत्र के शोकानल से रक्षा करो। इसी प्रकार काफी समय तक सुदेव ब्राह्मण और उसकी पत्नी गौतमी भगवान का नाम ले लेकर विलाप करने लगे हैं। आज उनके मन में इतना दुख है कि उसका वर्णन कोई नहीं कर सकता है। तो यहीं पर आज की इस परम सुंदर कथा का विश्राम होता है। इससे अगले अध्याय में आप आगे की कथा सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की पुरुषोत्तम मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।